तो कैसे हो यार, आज हम बात करने वाले हैं एक Dubbing Comedy के बारे में। डबिंग कॉमेडी बनाया जा रहा है, सलमान खान भैया जी को उसमें लगाया जा रहा है, अजय देवगन भैया जी को उसमें लगाया जा रहा है, आवाज़ दूसरे का लगाया जा रहा है। ये सब हो क्या रहा है बकचोदी। अरे यार इतना बेशरम मत बनो यार, एक्टर को तो छोड़ दिया करो यार। तो आज का बकचोदी स्टार्ट करते हैं यहीं से।
छक्का जी पधार रहे हैं बदनाम खान।
क्या बोल रहा है बे बदनाम खान, छक्का जी पधार रहे हैं। तू कौन सा मर्द है? अगर मर्द होता तो भाईजान सलमान खान जी को तू इस तरह वीडियो लगाकर नहीं बदनाम करता। डबिंग कॉमेडी बनाते हो। अरे गान में औकात हो तो अपने ऊपर ना करो, अपना वीडियो लगाओ, अपने ऊपर ऐसे बोल डालो, जो मन करे तोन करो यार। कुछ चीज़ की हद होती है। इतना ज़्यादा बेशर्मी मत करो, इतना ज़्यादा बकचोदी मत करो। कसम से अगर शकल दिखाए होते तब तो तुम्हारा ही डबिंग कॉमेडी नहीं, तुम्हारा रोस्टर वीडियो बन गया होता। तो यार मैं एक बात और कहना चाहता हूँ कि कुछ सोच समझ के कुछ कहिएगा और देखिएगा वीडियो, ठीक ना। जैसे मैं किसका रोस्ट किया हूँ, जो सलमान खान जी का वीडियो लगाकर उसमें अपना आवाज़ निकाला है और गंदा हरकत कोई करेगा मैं उसको पेलूंगा। समझ में आया? किसी एक्टर को ऐसे बदनाम नहीं कर सकते हो, किसी का मजाक नहीं बना सकते हो। हद है बहन चोत, हद है।
जहाँ दिखता है मुझको हिरन, मैं उसको गोली मार देता हूँ, फिर हिरन बोलता है ऊ आ। अरे हिरन को टपकाया, विवेक को निकाला फिल्म से, अरिजीत को भगाया गाने से। इसलिए लोग कहते हैं हमको प्यार से हिजड़ा छक्का। जापानी तेल लगाओ, जापानी।
जापानी तेल लगाओ, अपना लंड बढ़ाओ। वाह भोसड़ी वाला वाह, छक्का। अरे भोसड़ी के, अरे एक्टर को तो छोड़ दिया होता। मैं फिर से कहना चाहता हूँ, तू कौन सा मर्द है? मर्द है, अगर मर्द होता ना तो दूसरे के कंधे पर गोली नहीं चलाता रख के। अरे गांड में हिम्मत है भोसड़ी के, अपना डबिंग कॉमेडी बनाना, अपना शकल तो दिखा। अगर जिस दिन तेरा शकल मैं देख लिया ना, कसम तो तू बेशकल का हो जाएगा, गधे की झांट।
मुझे अभी और इसी वक्त तुझे चोदना है कस के। जल्दी से अपने कच्छा उतार दो।
वाह मेरे भारत के शेरों वाह, तुम ही तो यूट्यूब पर छाए हो, वाह। अरे अजय देवगन भैया को तो छोड़ दिया होता।
उनको भी ले लिया तू वीडियो में। वाह वाह भोसड़ी वाला वाह। तुम लोग नहीं सुधरोगे। तुम लोग को कितना भी पेला जाए, सुता के बैठा के या निहुरा के कुछ भी करके तुम लोगों को इतना बेइज्जती किया जाए, खिल्ली उड़ाया जाए, लेकिन तुम लोग नहीं सुधरोगे। सुधर जाओ भोसड़ी के। लोग कहते हैं कि डबिंग कॉमेडी है, कॉमेडी बनाता है मनोरंजन के लिए। अरे यार कॉमेडी बनाना हो तो साफ सुथरी कॉमेडी बनाओ। अरे यार इतने हद तक जा सकते हो, गिर सकते हो, इतना गंदा कॉमेडी बनाओगे यार। कॉमेडी बनाना हो तो अपना शकल दिखाओ, अपना आवाज़ अपने ऊपर निकालो, किसी एक्टर को मत बेइज्जत करो, मत घसीटो, बस करो। तुम लोगों को अगर गांड मरवाना हो तो मरवाओ, चाहे जो करो। मेरे को जानते हो सबसे बुरा क्या लगा? एक्टर का वीडियो। क्यों भैया लोग का वीडियो लगाकर उस पर आवाज़ तुमने निकाला भाई? बस मेरे को सबसे बुरा यही लगा और कोई भी चीज़ नहीं लगा।
हम तो कब से चूत के लिए बर्बाद होना चाह रहे हैं। कमबख्त कोई देता ही नहीं।
तूने वीडियो बनाया अजय देवगन के ऊपर और एक भाई साहब वीडियो बनाए सलमान खान जी के ऊपर। अगर दोनों भाई जान लोग अगर देख लेंगे वीडियो, अगर पहुंच जाएंगे तक, तो तुझे अपना लौड़ा चला के मारेंगे, भोसड़ी के वहीं पे धस जाएगा। तो यार देख रहे हो कितना ज़्यादा हद तक ये लोग गिर चुके हैं, जो साले एक्टर को नहीं छोड़ रहे हैं और दूसरे को क्या छोड़ेंगे। तो यार अभी बकचोदी यहीं पर नहीं ख़त्म होती, तो नेक्स्ट वीडियो देखिए, आखिरी वीडियो देखिए।
कोई नहीं जाएगा यहाँ से।
मुझे चूत चाहिए।
शाका तुम पागल हो गए हो।
चुत लेने के लिए जगह खाली कर रहे हो, वो भी इसकी चुत।
अभी कहोगे कि जनरेशन ही ख़राब है, जनरेशन नहीं ख़राब है और कोई आदमी भी नहीं ख़राब होता, उसका सोच ख़राब होता है। जब सोच ख़राब होता है ना तो यही सब करता है। तो भाई लोग बस यही ख़त्म करते हैं आज का रोस्ट वीडियो। अगर चैनल पे नए हो तो लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब करो, साथ में जो बेल आइकन होता है और दबाना ना भूलो, ताकि जो नया नया वीडियो है रोस्ट का आप तक पहुंच सके। और जब पहुंचेगा और जब सपोर्ट करोगे तभी हम इनको पेल पाएंगे। ये गलत है या नहीं गलत है कमेंट सेक्शन में बताना ज़रूर। किसी एक्टर के ऊपर बनाना गलत है कि नहीं गलत है कमेंट सेक्शन में बताना ज़रूर। सपोर्ट कीजिए, फिर मिलेंगे।